नमस्कार मित्रों, बेस्ट प्लेसेस यूट्यूब चैनल के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। चलिए आज हम आपको dahej beach और dahej lighthouse देखने ले चलते हैं। यहाँ जाने के लिए आपको bharuch से dahej के बीच लगभग 50 किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ेगा। यदि आप प्रकृति और फोटोग्राफी के दीवाने हैं तो दोपहर और शाम का समय बिताने के लिए यह एक अच्छी जगह है। luvara का light house काफ़ी पुराना है। इसे 1948 में ब्रिटिशों ने gulf of khambhat में समुद्री जहाज़ों को खतरों की चेतावनी देने और उन्हें यातायात में सहायता देने के लिए बनाया था। इस light house को अंदर से देखने के लिए आपको 10 रुपये खर्च करने पड़ सकते हैं। light house शाम 4 बजे से 6 बजे तक पर्यटकों के लिए खुला रहता है। इस light house के नज़दीक ही एक बीच है। ये बीच काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे शाम को आपको वॉक करने में काफ़ी मज़ा आएगा। अगर आप सूर्यास्त के दृश्य देखना पसंद करते हैं तो यहाँ से आपको सूर्यास्त का बढ़िया नज़ारा दिखाई देगा। यहाँ की रेत बहुत काली है, पर कुल मिलाकर परिवार के साथ टाइम पास के लिए यह एक अच्छी जगह है। यहाँ से आधा किलोमीटर की दूरी पर luvara की hari ashram jetty और ISGEC heavy engineering की जेटी है। दोनों जेटियाँ बाजू बाजू में बनी है। dahej की hari ashram jetty public transport के लिए यूज़ की जाती है और ISGEC की जेटी हेवी इंजीनियरिंग गुड्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए उपयोग में आती है। दोनों जेटियों पर काफ़ी भीड़ होती है। शाम के टाइम में लोग सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए यहाँ भारी मात्रा में जमा होते हैं।
Bharuch से यहाँ पहुँचना मुश्किल है क्योंकि यह जगह dahej से 10 किलोमीटर दूर luvara गांव में आती है, पर यह जगह अद्वितीय है। यहाँ आपको देखने के लिए शानदार नैसर्गिक दृश्य और परिवेश मिलेगा। आसपास के इलाकों से यहाँ काफ़ी लोग आते हैं, इसलिए यहाँ भीड़भाड़ होती है। शाम का समय बिताने के लिए कई लोग यहाँ आते हैं। यहाँ से आप नैसर्गिक दृश्य के साथ साथ समुद्र की ठंडी हवा का मजा ले सकते हैं। यहाँ से सूर्यास्त का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत दिखाई देता है। मित्रों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।